हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। छुट्टी का दिन है, यानी संडे का दिन है, आज का व्लॉग है और सुबह का टाइम है, सुबह के ये आठ बज गए हैं। आज थोड़ा सा मैं लेट काम पर लगी हूँ क्योंकि छुट्टी के दिन मैं भी सोचती हूँ थोड़ा सा जो है लेट उठूँ, और क्योंकि डेली तो हमें पाँच बजे उठना ही उठना पड़ता है। तो आ, क्या है कि डेली वीक में आ, हर रोज़ हम पाँच बजे उठते हैं ना, सारा दिन काम करते रहते हैं, तो एक दिन हमें भी चाहिए क्योंकि सारा दिन काम कर कर के बॉडी बहुत ज़्यादा थक जाती है। ऊपर से यहाँ पर इतनी ज़बरदस्त गर्मी है, बहुत ज़्यादा। कल मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। कल मुझे वरुण का कुछ, हिमांक का, सॉरी, हिमांक के कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है वो बनवाने थे और आधार कार्ड पे भी उसका एड्रेस वगैरह चेंज करवाना था। तो उस चक्कर में ना मेरे इतने सुबह सुबह दस बजे घर से निकली थी। और ये आप ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप देख रहे हैं, दवाइयाँ आप देख रहे हैं, ये कल हिमांक के लिए हैं और हिमांक की दवाइयाँ कल लेकर आई थी मैं। ये सारे काम जो है उसी के हैं। तो आ, सारा आकर सामान मैंने यहीं रख दिया था। और ऐसा हुआ, मैं जो वो ब्लैक वाला सूट जो कल पहना हुआ था ना वही पहन कर गई थी, और उसके मतलब पौनी बाजू का वो थ्री फोर्थ स्लीव का जो है वो सूट था। बचे हुए हाथ में जितना भी जो मेरा हाथ बचा है उस हाथ में पूरा इतना ज़बरदस्त सन टैन हुआ है, हाथों में छाले पड़ गए हैं, छोटे छोटे दाने हाथों में हो गए हैं, हाथों में खुजली होना जो है वो शुरू हो गई है। बार बार मैं ठंडे पानी से हाथ धो रही हूँ, चेहरे पे भी बहुत ज़्यादा जलन हो रही है। इवन मैंने सारा चेहरा जो है अच्छे से ढक कर रखा था चुंदड़ी से, फिर भी मतलब आप मान के चलिए मैं दस बजे घर से निकली थी और दोपहर को सवा तीन बजे मैं वापस आई हूँ। पूरी धूप में बहुत बुरा हाल हो गया। और अभी दो दिन पहले ओले आए थे, आंधी आई थी, बहुत ज़्यादा बुरा हाल था, तो डस्टिंग कर नहीं पाई थी, ऐसे ही कामों में मैं बिज़ी थी। तो उसकी वजह से आज जो सोचा हल्की फुल्की डस्टिंग भी मैं कर लेती हूँ। और कल का स्ट्रेस मेरे चेहरे पर आपको दिखाई भी दे रहा होगा, मेरा चेहरा जो है स्ट्रेस से भरा हुआ दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि मैं बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रही थी। क्योंकि मेरे हाथों में ना जब हम चूड़ियाँ वगैरह पहनते हैं, आज जब मैंने हाथ में कुछ भी नहीं पहना हुआ, मैंने वहाँ पर जो है हाथों में मेरे को छोटे छोटे दाने हो गए, बहुत ज़्यादा खुजली जो है वो हो रही है। मैंने क्रीम लगा लिया, ऑयल मैंने लगा लिया, फिर भी मुझे आराम नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। तो फिर मैंने जो है बार बार आ, मैंने जो है हाथों से सारी चीज़ें जो हैं वो निकाल दी हैं। फ़िलहाल तो जो है डस्टिंग कर लेते हैं, बच्चे भी जो है वो सोकर उठ गए हैं। और बहुत दिनों के बाद आज मैं आलू का पराठा बनाने वाली हूँ, क्योंकि बच्चों की डिमांड थी और मैं और बच्चे ही घर पे, और कोई है नहीं, मतलब हिमांक के पापा है नहीं, तो आ, बच्चों की डिमांड थी कि उन्हें आलू का पराठा जो है वो खाना है। तो मैंने सोचा पहले हल्की फुल्की डस्टिंग जो है वो कर लेती हूँ, क्योंकि धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा जो है हो गई थी और दो दिन से मुझे टाइम बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। और फिर वरुण के एफ ए वन के एग्ज़ाम जो है वो स्टार्ट हो गए हैं, तो उसको भी देखना होता है थोड़ा बहुत। और यहाँ पर जो है खाना बनाने से पहले आ, मैंने घी भी जो पहले बना कर रखा था दो तीन दिन पहले, वो भी मैंने डाला नहीं है, तो उसको भी बाहर निकाल दिया। ये तरबूज में लेकर आई थी परसों, जब सब्जियाँ लेकर आई तो तरबूज लेकर आई थी। तो फिर इस तरबूज को सुबह सुबह अभी बच्चे उठे हैं तो मैंने जूस वगैरह कुछ भी नहीं दिया था बच्चों को, आज मैंने सीधा तरबूज दिया है, क्योंकि रात को ना तो के, रात को दो केले ही बचे हुए थे जिनका जो है बनाना शेक बच्चों ने पी लिया था, तो सुबह कुछ था नहीं, तो मैंने सोचा तरबूज ठंडा ठंडा जो है काट कर वो बच्चों को दे देती हूँ और तब तक जो हल्का फुल्का इनका काम चल जाएगा और मैं पराठे वगैरह जो है वो सेक दूँगी। इनके साथ बैठकर मैं भी खाऊंगी, क्योंकि इतनी भयंकर गर्मी हमारे यहाँ हो चुकी है ना जिसकी कोई हद नहीं। और छुट्टी के दिन भी मतलब हम औरतों का यही रहता है, छुट्टी के दिन भी आराम नहीं होता है, छुट्टी के दिन भी सारा दिन काम चलता रहता है। इवन जो है वर्किंग डे होते हैं ना उसमें तो दिन में थोड़ा बहुत आराम मिल भी जाता होगा, लेकिन छुट्टी के दिन तो कोई भी आराम जो है वो नहीं होता। छुट्टी का दिन सबसे ख़तरनाक होता है, क्योंकि छुट्टी वाला दिन जो है सारा दिन बच्चों का फरमाइशें पूरी करने में जो है वो चला जाता है। कभी ये बना दो, कभी वो बना दो। दिन इतने लंबे हैं, गर्मी इतनी ज़्यादा है, बार बार कुछ ऐसी ड्रिंक जो है बच्चों को पीने का मन करता है, ठंडा ठंडा चिल्ड चिल्ड कुछ खाने का जो है वो मन करता है। और यहाँ पर ये देखिए अभी मैं पानी का मटका भर के रखूँगी रात को, क्योंकि कल जो है हालत जो है मेरे हाथों की बहुत ज़्यादा ख़राब थी, तो इसलिए मैंने बर्तन भी कुछ साफ़ नहीं किए, क्योंकि बार अजीब सा जो खुजली सी जो वो हो रही थी, तो मुझे ना डर लग रहा था कि कहीं मैं साबुन वगैरह से साफ़ करूं और उसका भी कोई इन्फेक्शन वगैरह ना लग जाए, तो जो उसकी वजह से मैंने बर्तन साफ़ नहीं करे। बर्तन भी अभी साफ़ करूँगी, पानी भर के रखूँगी, क्योंकि इतनी हिम्मत थी नहीं मेरी, सच कहूँ तो। और यहाँ पर जब तक पानी वगैरह भरूँगी ना, और तब तक मेरा जो है आलू वगैरह उबालने के लिए रख दूँगी। और हिमांक की मस्ती जो आप देखते रहो, हिमांक एक जगह टिक के बैठ ही नहीं सकता, उसको कभी इधर कभी उधर जो है वो बार बार घूमना ही होता है। और बच्चे भी जो है गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। पता नहीं लगभग जिसको भी सुन रही हूँ मैं, स्कूलों की छुट्टियाँ जो है वो पड़ गई हैं, लेकिन हमारे बच्चों की अभी तक स्कूलों की छुट्टियाँ हुई नहीं है। पता नहीं कितने दिन में होंगे, क्योंकि अभी तो इनके एग्ज़ाम जो है वो शुरू हुए हैं। दो एग्ज़ाम ही हुए हैं वरुण के, और तीसरा अभी तो और भी एग्ज़ाम्स जो है वो बाकी हैं। मैं अपने बाकी के और काम निपटाऊंगी, तब तक जो है आलू को भी उबलने के लिए मैं रख देती हूँ। आलू उबलेगा, सीटियाँ वगैरह लगेगी, ठंडा होगा तब तक मटका भी भर दूँगी, झाड़ू वगैरह लगा दूँगी। और मुझे एक जो है एक स्लॉट जो कल शाम को मैंने उसका लगाया था ना, कपड़ों का तौलिए वगैरह डाले थे, वो धुल गए थे, क्योंकि रात को दो घंटे लाइट चली गई थी, फिर वो कब धुले कब नहीं मुझे नहीं पता, मैं सो गई थी। और यहाँ पर जो है सोचा तो मैंने ये था कि मैं चिमनी अच्छे से साफ़ करूँगी, लेकिन फिर हाथों में इतनी हिम्मत बची ही नहीं थी, पता नहीं क्यों आज हाथ जो है वो बिल्कुल भी मेरे काम नहीं कर रहे थे। तो मैंने इसको हल्का फुल्का पूछा और पोंछ के और मैंने इसको छोड़ दिया। मैं कहा एक दिन में दो दिन में आराम हो जाएगा ना, तब जाके मैं अपना देखूँगी। यहाँ पर जो है वो तौलिए मैंने हटा दिए हैं, निकाल दिए हैं, और अब इसमें डालूंगी बेडशीट। एक सिंगल मुझे डालनी है बेडशीट, एक मुझे डबल की बेडशीट डालनी है। डबल वाली जो है बेडशीट दूसरे रूम से मैं उतार के लाई हूँ, और अभी इसको धो के बाकी के काम करूँगी, तब तक सुखा दूँगी। काम ख़त्म हो गया तब तक ये बेडशीट सूख जाएगी, उसको वापस जो है वो बिछा दूँगी।
अभी चलेंगे बाहर और बाहर का मौसम आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर जो है इस पे ग्रिल पे मुझे पूछा गया था कि ये कांच का है क्या, तो जी हाँ, ये कांच जो है वो लगा हुआ है। और यहाँ पर इसको मैं सुखा दूँगी। और सच कहूँ, जब मेरे हाथ के कपड़े सुखा रही हूँ ना, धूप में जा रहे हैं और भी ज़्यादा जो है खुजली सी चरमराहट जो है वो मुझे हो रहा था। और ये घी ना मैं फ्रीजर में रख के भूल गई थी, तो बहुत ज़्यादा जो है वो जम गया। मैंने कोशिश करी कि मैं इसको निकालूँ, चक्कू से भी मैंने ट्राई करा लेकिन नहीं हुआ। फिर मैंने सोचा एक घंटे के लिए इसको छोड़ देती हूँ, नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा तब इसको निकाल लूँगी। और अब यहाँ पर जो है आ, आलू वगैरह छील लेती हूँ, पराठा मैं बनाऊँगी। ज़्यादा लंबा चौड़ा व्लॉग तो मैंने नहीं बनाया, जितनी हिम्मत थी उतना मैं जितना बना पाई आप लोगों के लिए उतना जो है वो मैंने बना दिया। I hope आपको जो है थोड़ा बहुत इसको जो सपोर्ट करेंगे। और यहाँ पर जो है वो आलू है, एक बार तो मैंने सोचा था कि आटे में ही मैं इनको गूँथ लेती हूँ, फिर वरुण को वो वाले पराठे इतने ज़्यादा पसंद नहीं है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, हिमांक को भी। फिर मैंने सोचा कभी-कभी वरुण की उसका भी जो है वो होना चाहिए। नमक डाल दिया, थोड़ा जो है मसाला डाल दिया, सूखी मेथी जो इसमें ऐड कर दी, क्योंकि कोरे आलू जो इतने खाए नहीं जाते हैं, तो थोड़ी सी सूखी मेथी मैंने इसमें डाल दी। अगर प्याज डालती तो बच्चे नहीं खाते, कुछ और डालती तो वो भी नहीं खाते। अभी जो दोपहर का टाइम हो गया है, आ, बच्चे एक जो है वो हिमांक जो है वो सो रहा है, वरुण पढ़ाई कर रहा है, और मैं यहाँ पर अचार लिया था तो उसके बॉक्स खाली करूँगी मैं, और बॉक्स खाली करके उनको जगह जगह लगा दूँगी, क्योंकि ये मैंने कल धोए थे और धोने के बाद कल सुबह धोए थे मैंने ये बॉक्स अचार के, और उसके बाद मैं डाल ही नहीं पाई हूँ। हमारे यहाँ आ जाता है अचार वाला, तो उसी से अचार जो है वो लेते हैं। इस बार तो हमने मैंने जो है वो करेले का अचार ट्राई करा और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी जो है वो अचार लग रहा था। मीठा नींबू, हरी मिर्च और करेले का अचार जो है वो लिया है हम लोगों ने। बस इनको भी साथ साथ में लगा दूंगी, क्योंकि ये छोटे मोटे काम भी ऐसे होते हैं ना जो कि करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और बस मैंने ये काम निपटा दिया। साथ साथ में जो है अपना घी जो मैंने लिया है उसको भी ये देखिए बिल्कुल तया हुआ है, इसको भी छान दूंगी। ऊपर ऊपर का मैं छान दूंगी और जो नीचे का वाइट भी बचेगा और घी भी बचेगा उसको ना एक कटोरे में छान दूंगी, और छान कर एक घंटे के लिए मैं उसको रख दूंगी ऊपर फ्रीजर में या फ्रिज में। ऊपर का घी जम जाएगा और नीचे का पानी रह जाएगा, तो उसको भी अलग से मैं साफ़ कर लूँगी। और अभी जो है व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। Thank you so much for watching my vlogs. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग।